नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं चंद्रधरशर्मा गुलेरी द्वारा लिखा गया कछुआ धर्म निबंध का सारांश। वीडियो का अंत तक जरूर देखिएगा, आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली वीडियो। चलिए शुरू करते हैं। कछुआ धर्म के बारे में पढ़ने से पहले हमें चंद्रधरशर्मा गुलेरी जी के बारे में कुछ बातें पता होनी चाहिए, जैसे इनका जन्म कब हुआ था? सात जुलाई अठारह सौ तिरासी ईस्वी में। इनकी मृत्यु हुई थी बारह सितंबर उन्नीस सौ बाईस में। इनका जन्म स्थान है जयपुर, राजस्थान। इनके पिता का नाम है पंडित शिवराम। इनकी माता का नाम है लक्ष्मी देवी। इनके कार्य के बारे में पढ़ते हैं। गुलेरी जी अजमेर के मेयो कॉलेज में अध्यापक रहे और फिर प्राध्यापक बने। गुलेरी जी ओरिएंटल कॉलेज के प्रधानाचार्य भी रहे। इनकी रचनाएं हैं हीरे का हार, घंटाघर, उसने कहा था, सुखमय जीवन आदि। इन्होंने अपने साहित्य में समकालीन समाज में अंधविश्वास, रूढ़ियों और झूठी परंपराओं का चित्रण किया है। मतलब इनके समय में जो समाज में अंधविश्वास फैले थे, झूठी रूढ़ियाँ थी, परंपराएं थी, उन्होंने उनका चित्रण अपने काव्य में या साहित्य में किया है। इन्हें इतिहास दिवाकर भी की भी उपाधि दी गई है। याद रखिए, इतिहास दिवाकर की उपाधि किसे दी गई है? चंद्रधरशर्मा गुलेरी जी को। चलिए आप पढ़ते हैं कछुआ धर्म का सारांश। कछुआ धर्म निबंध गुलेरी जी का एक सुप्रसिद्ध निबंध है। यह व्यंग्य प्रधान निबंध है। इस निबंध के माध्यम से वह हिंदुओं की पलायनवादी प्रवृत्ति पर करारा व्यंग्य करना चाहते हैं। हिंदुओं की पलायनवादी प्रवृत्ति क्या है कि वे जो समस्याएं आती हैं हमारे सामने, मुसीबतें आती हैं, तो हम उससे पलायन कर जाते हैं, उनसे भाग लेते हैं। तो इसी प्रवृत्ति पर उन्होंने व्यंग्य किया है। पलायनवादी प्रवृत्ति अर्थात समस्याओं का सामना करने की बजाय उनसे भागने की प्रवृत्ति को गुलेरी जी ने कछुआ धर्म का नाम दिया है। अपने उद्देश्य को पूरा करने के लिए गुलेरी जी ने धार्मिक और ऐतिहासिक प्रसंगों का सहारा लिया है। धार्मिक और ऐतिहासिक प्रसंगों को अपने निबंध में दिखाकर उन्होंने बताया है कि जो कछुआ धर्म की प्रवृत्ति है वह सही नहीं है। वे मनुस्मृति का उदाहरण देते हुए कहते हैं कि मनुस्मृति में क्या कहा गया है कि मनुस्मृति में कहा गया है कि जहाँ कोई गुरु की निंदा करे या असत्य कथा कह रहा हो तो वहाँ से भले आदमी को उठकर चला जाना चाहिए या अपने कान बंद कर लेने चाहिए। ये इनके कहने का मतलब है कि जब कोई गुरु की निंदा कर रहा हो तो मनुस्मृति के अनुसार हमें उसे सुनना नहीं चाहिए, अपने कान बंद कर लेने चाहिए या वहाँ से उठकर चला जाना चाहिए। इन्होंने ये दो उपाय बताए हैं। मनु ने ये दो उपाय बताए, जबकि इनके अलावा एक तीसरा उपाय भी हो सकता है, जो दूसरे देशों के सौ में से नब्बे आदमी ऐसे अवसर पर झगड़ा करते हैं। तीसरा उपाय क्या है? दूसरे देशों के लोग क्या करते हैं, ऐसे समय पर वे झगड़ा करते हैं। वे क्या करते हैं, जो गुरु की निंदा करता है उसके कनपटी पे मारते हैं या उसका ऐसा मुंह तोड़ देते हैं कि वो दोबारा ऐसा न कर सके। मनु ने यह उपाय नहीं बताया है कि जूता लेकर या मुक्का तानकर खड़े हो जाओ और निंदा करने वाले का जबड़ा तोड़ दो या मुंह पिचका दो, इसके बाद वह दोबारा गुरु की निंदा करने की हिम्मत न कर सकेगा। हिंदुओं का धर्म कछुआ धर्म है, वह उन्हें इसकी आज्ञा नहीं देता। वह तो कछुओं की तरह ढाल में मुंह छिपाने में विश्वास करता है। मतलब कछुए का धर्म क्या है कि जब भी कोई उस पर आक्रमण करता है तो वह अपनी खोल में मुंह और हाथ छिपा लेता है। तो यही धर्म हिंदुओं का धर्म भी है। जिस प्रकार कछुए पर आक्रमण होने पर वह हाथ मुंह छिपा लेता है, कोई विरोध नहीं करता, उसी प्रकार यह धर्म, कौन सा धर्म? हिंदू धर्म विरोध की बात नहीं करता। इसमें महाकवि अश्वघोष द्वारा महात्मा बुद्ध के साथ चलने वाले साधुओं को दी उपमा का उल्लेख किया गया है। महाकवि कहते हैं कि अनार्यों द्वारा अपमानित महर्षि देश से उसी तरह भागे चले जा रहे थे जैसे धर्म ही भागा जा रहा हो। लेखक ने कछुए धर्म के समर्थन में अनेक उदाहरण दिए हैं। उन्होंने आर्य लोगों के इसी व्यवहार का उदाहरण देते हुए कहा कि उन्होंने कभी भी असुरों से लोहा नहीं लिया। आर्यों ने कभी भी अनार्यों या असुरों से लड़ाई झगड़ा नहीं किया। वे उनसे संघर्ष करने की बजाय मैदान छोड़कर अन्यत्र जा बसने को ही अपनी कुशलता समझते। दूसरा उदाहरण देते हुए वे कहते हैं कि आर्य सोमरस पीने के शौकीन थे। उसे खरीदने के लिए वे सैकड़ों हजारों गौएं देते थे। उन्होंने यह नहीं सोचा कि जिस भूमि पर वे रहते हैं वह इतनी उपजाऊ है कि उस पर सोम की खेती की जा सकती है। इसी तरह हिंदुओं ने समुद्र पार जाना वर्जित कर दिया, क्योंकि उन्होंने सुना था कि समुद्र पार जाने पर व्यक्ति को विधर्मी बना दिया जाता है और विधर्मी होने के डर से उन्होंने समुद्र पार जाना छोड़ दिया। उन्होंने यह नहीं सोचा कि रामेश्वर पुल के दर्शन मात्र से ब्रह्म हत्या तक का पाप मिट जाता है, तो फिर वहां जाने पर दोष कैसे लगेगा। किंतु हिंदुओं ने कछुआ धर्म के अनुसार समुद्र पार जाने पर पाबंदी लगा दी। हिंदू जरा भी नहीं सोचते, समस्या का समाधान खोजते ही नहीं, वे तो सिर्फ उनसे भाग लेते हैं। जैसे कि किसी ने कह दिया समुद्र पार जाओगे तो विधर्मी हो जाओगे, तो इस डर से उन्होंने समुद्र पार जाना छोड़ दिया, जबकि उन्हें पता था कि जब वे रामेश्वर पुल का दर्शन करते हैं तो उससे बड़े से बड़े पाप दूर हो जाते हैं, तब भी उन्होंने नहीं सोचा। लेखक कहता है कि किसी ने यह अफवाह फैला दी थी कि जिस कुएं का पानी वे पीते हैं उसमें उनका अभक्ष्य डाल दिया है। अभक्ष्य क्या है? जो खाने के योग्य नहीं होता।
इससे गांव के गांव ईसाई बन गए। ईसाइयों की ही यह चाल थी कि लोगों में यह अफवाह फैला दी जाए कि जिस कुएं का वे पानी पी रहे हैं उसमें अभक्ष्य डाला गया है, तो इस डर से कि उन्हें पाप लगेगा लोग क्या बन गए, ईसाई बन गए। किसी ने यह नहीं सोचा कि अनजाने में किया गया पाप पाप नहीं होता। किसी ने यह नहीं सोचा कि कुल्ले कर ले, घड़े फोड़ दे या उल्टी कर डाले, जिससे पानी निकल जाएगा और उनका पाप दूर हो जाएगा। हिंदुओं ने खांड खाना भी बंद कर दिया क्योंकि किसी ने अफवाह फैला दी थी कि उसमें अभक्ष्य चीज़ें पड़ती हैं। इसका उत्तर यह नहीं कि राजनीतिक दशा सुधारे या गन्ने की खेती बढ़े। अब किसी ने कह दिया कि खांड में भी कुछ अभक्ष्य मिला हुआ है जो खाने योग्य चीज़ें नहीं होती, जो हमारे धर्म में पाप है जिसे खाना, तो ऐसी चीज़ें खांड में मिली हुई हैं, तो हिंदुओं ने खांड खाना भी बंद कर दिया। उन्होंने सुधार करने की कोशिश बिल्कुल भी नहीं की। इसी तरह की अफवाहें यदि फैल जाए तो वे गुड़ आदि खाना भी छोड़ देंगे। लेखकों ने भारतीयों के दुख संबंधी विचारों पर प्रकाश डालते हुए कहा है कि दुख तीन प्रकार के होते हैं, उन्हें दूर करने के अनेक उपाय हैं। कोई दुख दूर करना चाहे तो कोई न कोई उपाय मिल ही जाता है, किंतु यहाँ तो लोग सोचते हैं कि चोर को मारने की जगह उसकी माँ को ही मार दिया जाए ताकि चोर पैदा ही न हो, ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। यह जीवन के दुखों की जड़ है। इस जीवन के समाप्त, इस जीवन को समाप्त कर देना चाहिए। मतलब जो हमारा जीवन है वह ही दुखों की जड़ है। तो ये लोग सोचते हैं कि जीवन को ही समाप्त कर देना चाहिए या इससे विरक्त हो जाना चाहिए। कछुआ धर्म के कारण ही हिंदुओं में जीवन के प्रति वैराग्य की भावना का जन्म हुआ। इतिहास में अनेक ऐसे उदाहरण भरे पड़े हैं जब भारतीयों ने कछुआ धर्म का पालन किया है। देवताओं ने भी हिरण्याक्ष के डर से स्वर्ग के द्वार ही बंद कर लिए थे। जैसे शुतुरमुर्ग अपना पीछा करने वाले से बचने के लिए रेत में अपना सिर छिपा लेता है। देवताओं ने क्या किया था? हिरण्याक्ष के डर से अपने स्वर्ग के द्वार बंद कर दिए थे। ठीक वैसे ही जैसे शुतुरमुर्ग अपना पीछा छुड़ाने के लिए रेत में अपना सिर दे देता है। निष्कर्ष रूप में हम कह सकते हैं कि लेखक का मुख्य उद्देश्य हिंदुओं की जो पलायनवादी प्रवृत्ति है उस पर करारा व्यंग्य करना है, जिससे में वह सफल भी हुए हैं। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।